नमस्कार दोस्तों, मैं हूं VinayDimri और आप देख रहे हैं अपना प्यारा YouTube channel True Gardener Dimri channel. आजकल social media में एक चीज़ viral हो रखी है, oxygen पोटली। ये oxygen पोटली है क्या? कुछ लोग इसके support में हैं, कुछ लोग इसके अपोज में हैं। तो, तो इसके support में जो है वो क्या बोल रहे हैं, जो इसके अपोज में वो आप क्या बोल रहे हैं, इस पोटली को बनाते कैसे हैं और फाइनली मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, ये सब जानेंगे इस video में। तो इस video में आप अंत तक बने रहें। तो पहले हम जानते हैं इस पोटली को बनाते कैसे हैं। इस पोटली को बनाने के लिए आप क्या कीजिए, ये अजवाइन है। अजवाइन जो बहुत सारे हम हेल्थ के लिए पर्पज़ में बहुत अच्छी हेल्प करती है। ये ये लौंग है, ये भी खाने के उसमें बहुत अच्छा काम आती है और हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। ये पांच लौंग ले ली, एक चम्मच हमने अजवाइन ले ली और पूजा में हम कपूर डालते हैं, इससे हमारा वातावरण शुद्ध हो जाता है। इसको हम डालते हैं। इसको डालने के बाद जो है हम जो है ये नीलगिरी का तेल है, यूकेलिप्टस ऑयल, इसकी जो है कुछ बूंदें जो है इसमें आप डाल दीजिए। ये जो है इसकी कुछ बूंदें ऐसे डाल दीजिए और इसको जो है और इसको जो है आप मिला लीजिए। इसको मिलाने के बाद जो है अच्छे से मिला लीजिए और इसको जो है आप पोटली बना लीजिए। और ये पोटली बना दी है, इसको जो है आप जो है गहरी सांस लीजिए आप। ये आप गहरी सांस लेंगे तो वाकई मतलब अंदर काफ़ी गहरा, मतलब ऐसा लगा कुछ कि बिल्कुल श्वास श्वसन नली जो है बिल्कुल ऐसा लगा अंदर तक गया एकदम। तो इसके support में ये बोल रहे हैं कि इसको आप लेंगे तो आपका जो सर्दी जुकाम है वो ठीक हो जाएगा, आपकी बंद नाक खुल जाएगी और यहाँ तक कह रहे हैं इसका इससे आपका oxygen level बढ़ जाएगा। और इसमें आगे ये बोल रहे हैं कि जो लद्दाख में पर्यटन होते हैं या कुछ आर्मी सैनिक जो होते हैं जो पहाड़ के ऊपर जाते हैं, oxygen level कम हो जाता है, कई बार वो जेब में ये रखते हैं। इसको रखने से आ, क्या होता है कि जो उनकी बंद नाक होती है, कई बार क्योंकि वहाँ कोल्ड ज़्यादा होता है तो खुल जाती है, वहाँ पे oxygen level कम होता है, वहाँ पे ये यूज़ करते हैं। ये तो बोल रहे हैं इसके जो support में है। अब जो अपोज में है वो क्या बोल रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं कि इसमें जो है कपूर, लौंग अजवाइन तो ठीक है, जो कपूर है वो ज्वलनशील पदार्थ है, तो वो अगर आप ज़्यादा सूंघते हैं तो प्रॉब्लम आ सकती है। वो तो मतलब ये बोल रहे हैं कि इसको कपूर को आपको ज़्यादा नहीं सूंघना चाहिए और इससे इससे oxygen level कोई नहीं बढ़ता है। और कुछ तो यहाँ तक बोल रहे हैं कि इसको अगर आप ज़्यादा सूंघे, दिन रात बार बार सूंघेंगे तो आप पोटली से लोटे में समा समा सकते हैं। तो मतलब अपोज में बोल रहे हैं और support में बोल रहे हैं, तो हमें करना क्या चाहिए? सबसे मेन है कि इसमें तो मैं ये बोलूँगा कि इसमें अगर आप ज़्यादातर जो viral video है उसमें आप देखेंगे तो जो नीलगिरी का तेल है इसके बारे में कम बताया गया है। ये नीलगिरी का तेल जो है, हमारे जो पूर्वज थे वो नीलगिरी का तेल जो होता है, ये मैंने ली अस्सी रुपये की बोतल केमिस्ट दुकान से। आप किसी भी कंपनी का तेल, ये यूकेलिप्टस ऑयल जो है आप ले सकते हैं। ये बहुत अच्छा रहता है, इससे बहुत अच्छी सुगंध है जो हमारी बंद नाक को खोल देता है।
और oxygen level की तो मैं बात नहीं करूँगा, वो ऐसा कुछ नहीं है कि बढ़ा देगा, लेकिन आपकी जो बंद नाक है, जो कंजेशन है, जो कफ है, वो ठीक कर देगा। पहले पूर्वज यही यूज़ करते थे, जो हमारे पूर्वज होते थे। इसको जो है आपको गर्म पानी में कुछ बूंदें डालनी है, ऊपर से टॉवल लेना है। मैं आपको प्रोसेस करके दिखाऊंगा आपको, अभी मैं लेके आता हूँ उसको, गर्म पानी को। ये मैं बॉयल बॉयल वाटर लिया है। इस बॉयल वाटर को आप एक बर्तन में डालिए और इसमें जो है पहले पहले के उसमें ऐसे लोग करते थे, ये घरेलू उपचार है, घरेलू नुस्खा है। और इसमें जो है कुछ बूंदें जो हैं ऐसे करके आप डाल लीजिए और बहुत अच्छी स्मेल आती है इसमें, थोड़ी तेज़ भी है, लेकिन इसका कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं है। और जो है आप जो है एक टॉवल लीजिए आप, और जो है इस पर कुछ एक लंबी सांस लीजिए। इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है और आपकी बंद नाक खोल देगा। तो मेरे हिसाब से तो आपको ये वाला नुस्खा ज़्यादा अच्छा है बजाय उसके। लेकिन अगर आपको लगता है आपको वो यूज़ करना है, आप वो यूज़ कीजिए, ये यूज़ करना है ये यूज़ कीजिए, क्योंकि बॉयल वाटर तो हर टाइम यूज़ नहीं कर सकते। ये एक स्वस्थ जो हेल्थी आदमी, इसकी नाक खुली भी है, वो भी दस दिन में एक बार यूज़ कर सकता है। मेरा पर्सनल experience है। बाकी तो अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आपको सबसे बेस्ट रहेगा आप डॉक्टर के पास ही जाएँ। जहाँ तक safe की बात है तो safe तो यही रहेगा कि आप घर पे रहें, ऑनलाइन सामान ऑनलाइन ही सामान मंगाएं, और ऑनलाइन में भी आप जो सामान मंगाते हैं उसको अपने गार्डन पे ही रखें, अपने से दूर रखें। कुछ टाइम बाद, कुछ घंटों के बाद ही उसको छुएं। इस जब तक हमारे जब तक हम कोरोना महामारी जब तक इसके से फ्री नहीं हो जाते तब तक हमें अपने सेफ प्रिकॉशन लेने पड़ेंगे। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।